नमस्कार मद्दबर्देश की ताज़ा और बड़ी खबे रोजाना देखने के लिए हमारे कमल गुरू चेनल को सब्सक्राइब रूकरे और बिल आइकन को दबाए अब मद्दबर्देश के के जिले से इसे नूच को देख रहे हैं कमेंडर बॉक्स में लिखके हमें जरू बताएं आज के वीडियो में लाइक का एम रखते हैं एक हजार का उम्मेदे की आप इसे पूरा जरू करेंगे चलिए देखते हैं मद्दबर्देश आज शुबे की बड़ी खपए इन दौर में सबसे कम 60.53 बोटिंग MP में चोथे चरण की 8 लोगसभा सीटों पर 71.72 बोटिंग के साथ ही अब मद्दी प्रदेश की सभी 9 लोगसभा सीटों पर चुनाओ संपन हो गया है चोथे दौर में सुंबार कों इन दौर उजयन देवास रतलाम मंद्दसोर धार खरगोन और खंडवा सीटों पर मतदान हुआ यहां कुल 74 प्रत्यासियों की किस्मत EVM में कैद हो गई है साम 6 बजे तक इन सीटों पर बोटिंग का अकड़ा 71.72 प्रतिसत रहा इन दौर में सबसे कम 60.53 प्रतिसत बोट पड़े हैं जबकी खरगोन में सबसे ज़्यादा 75.89 प्रतिसत मतदान हुआ है MP के जिन 16 जिलों में बोटिंग वहां आंधी बारिस diversity आपको बता दें मध्य प्रतिस के जिन 16 जिलों में बोटिंग हो रही है उन में से कई जिलों में बारिस से सुरू हो गई है इससे मतदान भी प्रभावित हुआ है कई जगा ओले भी गिरे मतदान के आकरी समय में साम कूं। इंदौर, रतलाम, धार, ज्भावगा और साज़ापुर में पानी गिरा। इसके अलावाद चिंदवाडा में भी पानी गिरा, इंदोर में सोंबार कों बोटिंग के दोरान आखी गंटे में साम करीब पांच बजे बारिस सुरू हो गई, उंबाइपास इलाके में करीब चार बजे तेज हावा के साथ ओले भी गिरे, साजापूर जहाबगा के रतलाम में आंधी के साथ तेज बारिस हुई, तेज हावा के कारण मतदान केंद्रों पर लगा टेंट भी उड़ गया, कई जगहा ओले भी गिरे, सहरी चेत्री की बिजली भी गुल हो गई सीवी ऐसी दसवी बारहावी का रिजल्ट घोसित बारहावी का पहिणाम 89.53, दसवी में 97.10 फिजदी स्टूडेंट सफल आपको बता दें केंद्री माधिमेक सिक्षा बोड ने सोंबार को दसवी और बारहावी का रिजल्ट घोसित कर दिया साजापुर के निश्चे भावशार ने बारहावी में 99.87 अंक प्राप्त किये हैं मध्यपदे सीवी ऐसी के अजमे रिजन में सामिल हैं बारहावी में रिजन का रिजल्ट 89.53 रहा है अजमे रिजन का देश में 10वा इस्थान है बारहवी क्लास का रिजल्ट जारी होने के करीव दो घंटे वाद दसवी का भी रिजल्ट जारी कर दिया गया दसवी बोर्ड में अजमेर रीजन का पहिणा में 97.1037 और देश में 5 वैस्थान है 2023 में बारहवी का रिजल्ट 89.2727 रहा था आर्मी के ट्रक, कार और बस की भिड़न्त आपको बता देएं राजगर जले में एनेच 46 पर सोमबार को सड़क दुरगटना में जवान सहीत तीन लोगों की मौत हो गई इसमें एक बस स्यात्री और बस्ता क्लीनर भी सामिल हैं हादसा सोमबार सुभा करीब दस बजे पीलू खेड़ी गाओं के समीप धागा फैक्ट्री के पास में हुआ दुरगटना में घायल आर्मी जवान क्रिशने दत्य जोसी की भी दोपहर बाद भोपाल में इलाज के दौरान मौत हो गई इसे दुरगटना में पहले पांच लोगों की मौत की सूचना मिली थी मिर्तकों में आर्मी के दो जवान दो या ती वा एक फैक्ट्री का कर्मचारी बताया जा रहा था हालां की बाद में आर्मी के जवान सहीते तीन लोगों की मौत की पुष्टी हुई है सूचना मिलते ही आसपास के लोग आर्मी बाप पुलिस के जवान मौके पर पहुंची उन्होंने आर्मी के ट्रक में फसे जवानों के दस राज्जियों की 96 सीटों पर 62.56 परतिसत बोटिंग सबसे ज़्यादा परश्चिम बंगाल में 75.72 परतिसत और सबसे कम जम्मु कस्मी में 35.97 परतिसत मतदान आपको बता दें लोग सभा चुनाओं के चौथे फेज में सोंबार को नौराज्जियों और एक केंद्र सासित प्रदेश जम्मु कस्मीर की 96 सीटों पर बोटिंग खत्म हो गई 62.56 परतिसत बोटिंग हुई सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में 75.32 परतिस परतिसत और सबसे कम जम्मु कस्मीर में 35.97 परतिसत मतदान हुआ इसके अलावा आंध्रिप्रदेश की 175 और ओडिसा की 28 विधान सवा सीटों पर भी मतदान हुआ राजदवा कॉंग्रेस कर रहे तुष्टी करण की राजनीती पी एम मोधी ने कहा आपका आरक्षन लूटने नहीं दूंगा आपको बतादे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने चपरा में राजीव प्रताप रूडी के लिए चुनावी सभा को सम्बोधित किया इस दोरान उनकी निसानी पर राजदवा कॉंग्रेस रही उन्होंने कहा कि राजदवा कॉंग्रेस आपके आरक्षन को लूट कर मुसल्मानों को देना चाहती है वहे धर्मी के आधार पर आरक्षन को बांटना चाहती है मोधी आपके आरक्षन को लूटने नहीं दूंगा उन्होंने कहा कि आज विस्व में भारत का रुद्वा बढ़ा है इसे चुनाओ भारत की साख को और बढ़ाने का काम करेगा फिर बोले सिवराज तीन हजार होगी लाड़ी वहना की रासी पश्चिम बंगाल में कहा नकल तो ममता दीदी ने भी की थी आपको बता दें पूर्व मुक्य मंत्री सिवरा सिंग चौहान ने एक वार फिर कहा कि मध्य प्रिदेश में लाड़ी वहना योजना की रासी बढ़ा कर तीन हजार रुपे तक लिए जाएंगे यही बात उन्होंने पश्चिम बंगाल के मैधनीपुर में चुनावी जन सभा को संबोधित करते हुए कही पूर्व सीम सिवरा सिंग चौहान ने कहा मैं मध्य प्रिदेश का चार वार मुक्य मंत्री रहा हरिकार इक्रम की सुरुवात बेटी की पूजा करके करता हूं क्योंकि बेटियां दुरगा लक्ष्मी सरस्वती हैं इस्थानी निकाय के रुपे हर महीने डाल रहे हैं इसे वढ़ाते हुए तीन हजार रुपे महीना तक ले जाने वाले हैं लगातार उस रासी को बढ़ा रहे हैं कारण हमारी वहनों को चोटे-चोटे कामों के लिए हाथ ना फैलाने पड़े मोदी के खिलाफ नामांकन करने वालों की कतार वारानासी में देशवर से सो लोग पहुँचे आपको बता दें बारानासी से पीए मोदी के खिलाफ नामांकन करने देशवर से सो से ज़्यादा लोग पहुँच गए इस से कलेक्टरेट ओफिस के वाहार अफरत अफरी मच पुलिस कर्मियों को कलेक्टेट ओफिस का गेट बंद करना पड़ा इस दौरान पुलिस से जड़प और धक्कमुकी हो गई लोगों ने हंगामा सुरूर कर दिया सूचना पाकर अफसर मौके पर पहुंचे सभी को समझा करसांत कराया अब सभी लाइन में लगकर बारी बारी से नॉमिनेशन दाखिल कर रहे हैं दोपहर तक करीव सत्तर लोग परचाद दाखिल कर चुके हैं राजिस्थान के मिमिक्री आर्टेश्ट स्याम रंगिला भी नामांकन करने बारान सी पहुंचे हैं राहूल गांधी बोले अब जल्दी साधी कर लूँगा आपको बता दें राहूल गांधी सोंबार को बहन प्रियंका के साथ रायवरेली के पजरावां पहुंचे दोनों भाई बहन जनसभा को संबोधित करने एक साथ मंच पर पहुंचे इस बीच भीड में से एक लड़क पहुंचे पर राहूल ने कहा अब जल्दी साधी कर लूँगा संबोधन के दोरान राहूल ने प्रियंका को अपने पास बुलाया दुलार करते हुए कहा ये मेरी बेहन मेरे लिए कैंपेन कर रही अपना खून पसीना बहा रही ये मेरी दो माताओं की कर्म भूमी है इसलि घाट को पर में बिलबोड गिने से तीन की मौत 69 जखमी 67 को बचाया आपको बता दे मुंबई में सुमबार 13 मैं को दोपहर 3 वजे अचानक मौसम ने करवट ली दूलबरी आंधी के वाद बारिस भी सुरू हो गई ते जबा और आंधी से दिन में ही रात का नजारा दिखन गया बचाब कारे फिलहाल जारी है वहीं मौसम में आए बदलाव का मुंबई एरपोर्ट के ओपरेशन पर असर पड़ा कई राष्ट्रिये और अंतर राष्ट्रिये उरानों को डाइवर्ड किया गया जबकि कुछ का समय बदला गया मेट्रो लोकल रेल सर्विस भी द्वाएं शुरू हो गई है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा सब्सक्राइब करें और ज्यादा सब्सक्राइब